Welcome to Study Channel, मेरा नाम है मोहम्मद qaiser. बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों हम लोग CTET 2022 के लिए जो एलिजिबिलिटी कोड सेलेक्ट करनी है, चाहे वो पेपर वन के लिए हो या पेपर टू के लिए हो, आपको कौन सा कोड सेलेक्ट करना है इस वीडियो में आपको बिल्कुल क्लियर जानकारी मिलेगी। लास्ट तक बने रहिएगा। पूरा form kaise भरना है इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार वीडियो देख लीजिएगा, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। उस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा कमेंट ये आया कि सर बताइए हमने डीएलएड किया है या बीएड किया है या बीएलएड किया है और हमें कौन सा कोड सेलेक्ट करना है पेपर वन के लिए, पेपर टू के लिए। तो यही हम लोग डिस्कस करेंगे, लास्ट तक बने रहिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, बात करेंगे CTET की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। ये है दोस्तों CTET Paper 1 के लिए स्टडी गाइड बुक, जिसमें आप CTET के सभी सब्जेक्ट तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर है तीन हज़ार से ज़्यादा अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसका व्याख्या भी इसमें मिलेगा। चार प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर मिलेंगे। बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पर इसे तैयार किया गया है और एनसीईआरटी पुस्तकों पर ये आधारित है। मैं आपको दिखाऊं अगर प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर तो आप यहां पर देख सकते हैं। तो चक्षु प्रकाशन की स्टडी गाइड बुक के अलावा CTET का प्रैक्टिस सेट भी आ गया है। यदि आपको ये किताबें खरीदनी है online तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और यदि आपको ऑफलाइन मार्केट से लेना है तो वहाँ पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाती हैं। तो दोस्तों CTET eligibility code को लेकर आपके मन में जितने डाउट हैं आज इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो हम लोग सीधे सीधे बढ़ते हैं अपने टॉपिक पर। CTET Paper 1 के लिए टोटल छः कोड हमें यहाँ पर दिखाया जा रहा है। अब इसमें से कौन सा कोड आपको सेलेक्ट करना है यही हम लोग डिस्कस करेंगे। एक बार वीडियो को ध्यान से देख लेंगे तो आगे आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा। सबसे पहले देखते हैं कोड नंबर एक के बारे में। यदि आपके ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर हैं और आपने two year diploma in elementary education किया है तो पेपर वन के लिए आपके लिए कोड नंबर वन है। अब टू ईयर डिप्लोमा आपका जिस भी नाम से जाना जाता हो, वो डीएलएड के नाम से हो, जेबीटी के नाम से हो, बीएसटीसी के नाम से हो, जिस भी नाम से हो, यदि वो दो साल का डिप्लोमा है और आपके ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर हैं तो आपको कोड नंबर एक सेलेक्ट करना है। तो इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि यदि आपका ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर है, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन भी किया है और उसके बाद आपने टू ईयर का डीएलएड या बीटीसी किया है तो भी आपको कोड नंबर वन ही सेलेक्ट करना है। उत्तर प्रदेश में जैसा कि डीएलएड ग्रेजुएशन के बाद होता है तो यहाँ वाले छात्र भी कोड नंबर वन ही सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि कोड नंबर वन में जो चीज़ मांगी जा रही है वो आपके पास है। ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर है, दो साल का डीएलएड है, तो आप कोड नंबर वन सेलेक्ट कर लीजिए। आपके पास ग्रेजुएशन एक एक्स्ट्रा है वो अलग बात है, जो यहाँ पर मांगा जा रहा है वो आपके पास है, तो आप टेंशन ना लें और कोड नंबर वन सेलेक्ट कर दें।
इसके बाद सेम यही चीज़ है, लेकिन यदि आपके ट्वेल्थ में 45 परसेंट नंबर हैं और दो साल का डिप्लोमा है तो आपको कोड नंबर टू सेलेक्ट करना है। सेम वही चीज़ यहाँ पर भी अप्लाई होगा कि आपके ट्वेल्थ में 45 परसेंट से ऊपर लेकिन 50 से नीचे नंबर हैं और आपने ग्रेजुएशन भी किया है और दो साल का डीएलएड किया है तो भी आपको कोड नंबर दो सेलेक्ट करना है। और जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद डायरेक्टली डीएलएड किया है उनके लिए भी यही है, बस यहाँ पर परसेंटेज वाला कंडीशन आप देख लीजिएगा। चीज़ें बिल्कुल क्लियर आपको हो गई होंगी। कोड नंबर तीन है बीएलएड वाले छात्रों के लिए। तो ट्वेल्थ में 50 परसेंट नंबर और चार साल का जिन्होंने बीएलएड यानी बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन आपने किया है तो आपको कोड नंबर थ्री सेलेक्ट करना है। एक बात मैं आपको और बता दूं, जो एलिजिबिलिटी है इसमें साफ साफ दिया गया है पास्ड और अपीयरिंग इन फाइनल ईयर। तो आप या तो अपना डीएलएड, बीएलएड या बीएड पास हो गए हों तब तो आप आवेदन करेंगे ही करेंगे, या फिर आप अपने फाइनल ईयर के अपीयरिंग में हों। जबकि अभी कुछ दिन पहले एनसीटीई ने एक नोटिस जारी किया था और उसमें उन्होंने बताया था कि फर्स्ट ईयर वाले या फर्स्ट सेमेस्टर वाले छात्र भी अब CTET के लिए एलिजिबल रहेंगे। हालांकि वो बदलाव अभी CTET में नहीं दिख रहा है, सीबीएसई ने अभी उस चीज़ को अपडेट नहीं किया है, तो अभी फ़िलहाल फाइनल ईयर अपीयरिंग वाले ही एलिजिबल हैं। एलिजिबल तो फर्स्ट ईयर वालों को भी होना चाहिए था, हो सकता है आगे चलकर ये अपडेट भी हो जाए। और मैं तो यही कहूँगा कि आप अपना form भर लीजिएगा यदि आप फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर में हैं, आगे चलकर आप एलिजिबल हो सकते हैं। और किन्हीं कारणों से नहीं भी हुए तो आपको कम से कम एक बार एग्ज़ाम देने का एक्सपीरियंस तो होगा ही होगा, और चांसेस ज़्यादा हैं कि आगे चलकर फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर वाले छात्र भी एलिजिबल होंगे। और कोड आप वही सेलेक्ट करिएगा जो कि नॉर्मल पास्ड या फाइनल ईयर अपीयरिंग के लिए कोड है, ठीक है। तो तीन नंबर हो गया चार साल के बीएलएड वाले छात्रों के लिए। कोड नंबर चार किन के लिए है? तो ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर और दो साल का डिप्लोमा, लेकिन ये डिप्लोमा थोड़ा सा अलग है, ये स्पेशल एजुकेशन वाला है। तो ये आप समझते रहिएगा कि यदि आपने two year diploma in education किया है स्पेशल वाला, तो आपके लिए कोड नंबर चार है। और कोड नंबर पाँच है कि ग्रेजुएशन में पचास परसेंट नंबर और उसके बाद बीएड, तो ऐसे सभी छात्र कोड नंबर पाँच सेलेक्ट करेंगे। तो बीएड वाले छात्र CTET Paper 1 दे सकते हैं, कोई भी टेंशन नहीं है, आपको सिंपली कोड नंबर पाँच सेलेक्ट कर लेना है, बस आपका ग्रेजुएशन में पचास परसेंट नंबर होना चाहिए। और बीएड के लिए सिर्फ एक ही कोड है पेपर वन के लिए, चाहे आपका बीएड एक साल वाला है, दो साल वाला है, स्पेशल वाला है, नॉर्मल वाला है, कुछ भी है, आपको कोड नंबर पाँच ही सेलेक्ट करना है, इसके अलावा कोई ऑप्शन है ही नहीं। और एक लास्ट कोड है ऐसे छात्रों के लिए जिन्होंने पीजी किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है पचपन परसेंट मार्क्स के साथ, या फिर इसके इक्विवेलेंट आपका ग्रेड है और आपने पास कर लिया है या अपीयरिंग में है आप थ्री ईयर integrated B Ed M Ed course, तो ऐसे छात्रों के लिए कोड नंबर सिक्स है। तो ये छात्र भी अब Ctet का पेपर दे सकते हैं। तो पेपर वन में कोई भी कन्फ्यूज़न आपको अब नहीं होना चाहिए। बीएड वाले छात्रों के लिए सिर्फ एक कोड है, कोड नंबर पाँच। बीएलएड के छात्रों के लिए सिर्फ एक कोड है, कोड नंबर तीन। और डिप्लोमा वाले छात्रों के लिए तीन अलग अलग कोड हैं। यदि ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर है और डीएलएड है, कोड नंबर एक। ट्वेल्थ में पैंतालीस से ऊपर है, पचास से कम है, डीएलएड है, कोड नंबर दो। और ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर है लेकिन दो साल का डिप्लोमा आपका स्पेशल वाला है तो कोड नंबर चार। और एक कोड है पोस्ट ग्रेजुएशन वाले छात्रों के लिए जिन्होंने three year integrated B Ed M Ed course किया है, तो ये कोड नंबर सिक्स है। तो सबके लिए मैंने यहाँ पर कोड बिल्कुल क्लियरली बता दिया है। अभी भी कोई डाउट है आपके मन में तो कमेंट करिएगा, आपका जवाब मैं अगले वीडियो में जल्द ही दूंगा, या फिर पॉसिबल हुआ तो कमेंट सेक्शन में ही आपके डाउट को मैं क्लियर कर दूंगा। ये हुआ पेपर वन की एलिजिबिलिटी। चलिए देखते हैं पेपर टू की एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पर दोस्तों टोटल आठ कोड हैं। आठों कोड को हम लोग समझेंगे ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना हो हमें और आपको। चलिए देखते हैं सबसे पहला कोड किसके लिए है। तो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ है और आप पास हो चुके हैं या फाइनल ईयर अपीयरिंग में है, two year diploma in elementary education, तो आपको कोड नंबर वन सेलेक्ट करना है। सिंपल सी बात है, ग्रेजुएशन के बाद D L Ed, B T C, J B T, B S T वगैरह जिन्होंने किया है उनके लिए कोड नंबर वन है। तो जिनका ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड है वो पेपर वन के लिए भी कोड नंबर वन सेलेक्ट करेंगे, पेपर टू के लिए भी कोड नंबर वन सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर कुछ परसेंटेज वाला भी सिस्टम नहीं है कि पचास परसेंट पैंतालीस परसेंट इतना होना चाहिए उतना होना चाहिए, ऐसा कुछ भी चक्कर नहीं है। एक चीज़ यहाँ से और क्लियर होता है कि जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद डीएलएड किया है वो पेपर वन तो दे सकते हैं, पेपर टू नहीं दे सकते, क्योंकि डीएलएड के साथ ग्रेजुएशन कंपलसरी है CTET Paper 2 के लिए। समझ गए आप? चलिए बढ़ते हैं कोड नंबर दो की तरफ। तो यहाँ पर कहा गया है कि ग्रेजुएशन में 50% नंबर या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में 50% नंबर और इसी के साथ साथ बीएड पास्ड या फाइनल ईयर अपीयरिंग, तो कोड नंबर दो। तो बीएड के लिए ग्रेजुएशन में 50% नंबर यहाँ पर रखा गया है और यदि आपका ग्रेजुएशन में 50% नंबर नहीं है तो एक और ऑप्शन है, यदि आपने पीजी किया है और वहाँ पर आपके 50% नंबर हैं तो भी आप एलिजिबल हैं CTET Paper 2 के लिए। ऐसे में आपको कोड नंबर दो सेलेक्ट करना है। तो बीएड के छात्रों के लिए कोड नंबर दो है CTET Paper 2 के लिए। यदि आपका ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में 50% नंबर है तो। तीसरा ऑप्शन है ग्रेजुएशन में यदि आपके 45% नंबर हैं और आपने किया है बीएड तो कोड नंबर तीन भी आपके पास है। तो ये हो गया कोड नंबर तीन। चलिए बढ़ते हैं कोड नंबर चार की तरफ। तो ट्वेल्थ में 50% नंबर और चार साल का बीएलएड, आपको कोड नंबर चार सेलेक्ट करना है।
तो बीएलएड वाले छात्रों के लिए CTET Paper 2 का कोड चार है और CTET Paper 1 के लिए कोड नंबर तीन है, तो ध्यान रखिएगा। सेम यही चीज़ CTET Paper 1 में कोड नंबर तीन है और CTET Paper 2 में कोड नंबर चार है। बीएलएड वाले छात्र CTET Paper 1 पेपर 2 दोनों दे सकते हैं, हालांकि डीएलएड वाले भी दे सकते हैं, बीएड वाले भी दे सकते हैं, बस आपको कोड्स का ध्यान रखना है। कोड नंबर पाँच क्या है CTET Paper 2 के लिए? तो ट्वेल्थ में पचास परसेंट नंबर और इसके बाद चार साल का B A B S C education या B Ed education B S C education pass या फाइनल ईयर अपीयरिंग वाली कंडीशन यहाँ पर भी है। और कोड नंबर छः ऐसे छात्रों के लिए है जिनका ग्रेजुएशन पचास परसेंट नंबर है और बीएड है, लेकिन कौन सा, स्पेशल एजुकेशन वाला, तो आपको कोड नंबर सिक्स सेलेक्ट करना है। कोड नंबर सेवन नॉर्मली कोई भी छात्र सेलेक्ट कर सकता है जिनका बीएड है, एनसीटीई के गाइडलाइंस पर आपका बीएड एग्जिस्ट करता है, तो आप कोड नंबर सात सेलेक्ट कर सकते हैं। और कोड नंबर आठ है पोस्ट ग्रेजुएशन विथ मिनिमम पचपन परसेंट मार्क्स और इक्विवेलेंट ग्रेड एंड पास्ड और appearing in final year of three year integrated B Ed M Ed course, जो पेपर वन के लिए कोड नंबर छः था वो यहाँ पर कोड नंबर आठ है पेपर टू के लिए। तो पीजी वालों के लिए ये है यदि आपने three year integrated B Ed M Ed course किया है तो। तो शॉर्ट में मैं बता देता हूँ, पेपर टू के लिए भी डीएलएड वाले छात्र यदि हैं आप और ग्रेजुएशन के बाद आपने डीएलएड किया है, आपके लिए कोड नंबर एक है। बीएड के लिए हालांकि यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं, पचास परसेंट नंबर और बीएड कोड नंबर दो है, पैंतालीस परसेंट और बीएड कोड नंबर तीन है। बीएड के लिए कोड नंबर सात भी है। यहाँ पर एनी कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट जो क्वालिफाइड है बीएड प्रोग्राम, एनसीटीई ने उसे एलिजिबल किया है, तो वो आप कोड नंबर सात भी सेलेक्ट कर सकते हैं, एक ऑप्शन है। बीएलएड के लिए कोड नंबर चार है, बीए एजुकेशन बीएससी एजुकेशन के लिए कोड नंबर पाँच है और एक स्पेशल कोड है पीजी वालों के लिए जिन्होंने three year integrated BEd MEd course किया है, लेकिन पीजी में कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए। तो ये रही दोस्तों कोर्स को लेकर ये कंप्लीट वीडियो। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कोई भी डाउट हो, छोटा बड़ा कोई भी डाउट, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप वहां पर हमसे डायरेक्टली सवाल पूछ सकते हैं, आपके बहुत सारे जवाब वहां पर भी दे दिए जाते हैं। आप हमारा CTET का प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिएगा यूट्यूब चैनल पर। CTET से संबंधित जितने भी वीडियोज़ हैं वहीं पर आपको मिलते रहेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करके बताएं आप क्या अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं। यदि आपने लास्ट तक वीडियो को देखा है इसका मतलब आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं और आप चाहते हैं कि आपके form में कोई गलती ना हो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन पर ऑल सेलेक्ट करिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। Thanks for watching.